तो 24 गंटे में विधान सभा को भंग कीजिए भारतिय जनता पार्टी आप से लड़ने की तरहा आज नितिश कुमार जी इस्तिफादे 24 गंटे में भारतिय जनता पार्टी का विधान सभा चुनाव कराने कीजिए नमस्कार में सागेत कुमार अपनो भारत टाइम्स देख ने बिहार बिजेपी के परदेश साध्यक समराड चौधरी ने नितीश कुमार को चुनोती देते हुए कहा कि अभी इस्तिफाते और 24 घंटे में ही बिजेपी विधान सभाज शुनाओ करवाएगी और जीत भी कर भी समराड चौधरी ने काया कि काफी उलेखनी काम किये जाएंगे सबसे पहले इस वीडियो में देखिए क्या कुछ कहते निजर आ रहे हैं समराड चौधरी हम लोग तो तैयारी है नितीश बावु आज इस्तिफादे हाज नितीश कुमार जी इस्तिफादे 24 घंटे मे भारतिय जंगता पार्टी का ब्यार यूनिट विधान सवाद चुनाव कराकराने के लिए लोग सवाद तो सिडूल है छे मेने में लोग सवाद को चुनाव होना ही है अब तो एलेक्षेन कमिशन ओफ इंडिया को तैकरना क्योंकि छे महिने के अंदर एलक्षन कमिशन ओफ इंडिया को तै करना की चुनाओ की प्रक्रिया कभ करना है या स्वेंप प्रधान मंत्री जी तै कर सकते हैं तो प्रधान मंत्री जी ने कहा है कि अतिहासिक होगा यह जो पास दिन का बजट है कि सत्र जो है और सत्र के माध्यम से 83 कार भी हम करेंगे तो लोकसवा का चुनाव देश के यससमी प्रधानमंत्री जी या अलक्षन कमिशन ओफ इंडिया ही निने ले सकते लेकिन नितीज कुमार जी को जो राजनितिक हैसियत मिली है ब्यार की जंता से वो है कि विधान सवा का चुनाव करा सकते हैं हम उनसे आगरक करते हैं यदि आप में हिम्मत है तो 24 गंटे में विधान सवा को भंग कीजिए भारतिये जंता पार्टी आप से लगने के लिए तो आपने देखा समराच चौदरी ने साफ कहा दिया नितीज कुमार को कि अभी इस्तिफादे और 24 गं 2025 में जो बिहार का विधान सवा चुनाव होगा इसे लेकर समराच चौदरी ने पहले ही कह दिया कि आज नितीज कुमार इस्तिफादे आज ही 24 गंटे के अंदर चुनाव किया जाएगा और विशे सत्र जो बुलाया गया विशे सत्र को लेकर भी कहा है कि प्रधान मंत्री म कुदी ने विशे सत्र बुलाया और काफी उलेखनिये काम इस सत्र में किये जाएंगे एहम फैसले ले जाएंगे फिलाल उस खबर में इतने नौबहट टेम्स के जाद बने रहें पतना से साकेत कुमार